सुमीरे और मित्सु का एक दूसरे से मिलना कोई मिरेकल नहीं, उनकी डेस्टिनी थी। पर ये सब कुछ होना एक पर्सन को बर्दाश्त नहीं था जो थोड़ी सी दूरी पर खड़े होकर ये सब कुछ देख रहा था और वीकेंड से अंदर से बर्न हो रहा था। और उस पर्सन का नाम है एलेक्स। सुमीरे को एलेक्स पिछले कई सालों से चाहता है, लेकिन वो आज तक कभी भी सुमीरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं कर पाया। मगर उसके दिल में एक उम्मीद थी कि आज नहीं तो कल सुमीरे उसकी होगी। लेकिन सुमीरे को मित्सु के साथ इस तरह देखकर उसकी होप्स का पूरी तरह गला दब चुका था। वो चिल्लाते हुए बोलता है, ऐसा नहीं हो सकता। एंड इतना बोलते हुए एलेक्स गुस्से की वजह से पास ही में रखे फ्लावर पॉट को हिट कर देता है, जिसकी वजह से उसके हाथ पर चोट लग जाती है और वहां से ब्लड निकलने लगता है और वो गुस्से के साथ अपने बेड पर लेट जाता है। अब कुछ देर बाद सुमीरे एलेक्स के रूम में एंटर करती है। वो देखती है रूम का गेट खुला हुआ है। ये सब देखकर सुमीरे अ काइंड ऑफ शॉक्ड हो जाती है, क्योंकि एलेक्स कभी भी अपने रूम का गेट खुला नहीं रखता है। रूम के अंदर आते ही सुमीरे की पहली नज़र एलेक्स के हाथ पर पड़ती है। वो देखती है वहां से कंटिन्यूअसली खून बह रहा है। वो चिल्लाते हुए बोलती है, एलेक्स तुम्हारा ध्यान कहाँ है? देखो तुम्हारे हाथ से कितना खून बह रहा है। और भागते हुए एलेक्स के हाथ को कवर कर लेती है। ब्लड का फ्लो रुकने के लिए तैयार नहीं था और सुमीरे को आसपास कहीं पर भी फर्स्ट एड दिखाई नहीं दे रहा था, इसलिए वो अपनी ड्रेस को फाड़ते हुए एलेक्स के हाथ को कवर कर देती है। सुमीरे कंटिन्यूअसली एलेक्स से क्वेश्चंस किए जा रही थी, पर एलेक्स बिना कुछ कहे बस सुमीरे की आंखों में देख रहा था। आखिर तुम्हारा ध्यान कहाँ है? मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। ओह I am sorry, मैं कुछ सोच रहा था। सुमीरे बोलती है, तुम्हें ही चोट कैसे लगी? एलेक्स कहता है, ये सब एक्सीडेंटली हो गया। सुमीरे बोलती है, ये मुझे एक्सीडेंटली कम फोर्सफुली ज़्यादा लगता है। एलेक्स शाउट करते हुए बोलता है, मैंने कहा ना ये सब कुछ अचानक हो गया, तुम्हें मेरी ज़्यादा फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। एलेक्स के फेस के एक्सप्रेशंस को देखकर सुमीरे समझ चुकी थी कि वो उससे काफ़ी नाराज़ है। सुमीरे एलेक्स के कंधे पर हाथ रखते हुए बोलती है, तुम मुझे अपना दोस्त मानते हो या फिर नहीं? एलेक्स बोलता है, ये कैसा सवाल है, फॉर श्योर तुम मेरी सबसे खास दोस्त हो, तो मुझे बताओ आखिर बात क्या है, तुम मुझसे नाराज़ क्यों हो? इतना कहते हुए सुमीरे एलेक्स की तरफ देखने लगती है। एलेक्स बोलता है, छोड़ो, इस बारे में बात करके कोई फ़ायदा नहीं। और एलेक्स वहां से उठकर जाने लगता है। सुमीरे एलेक्स का हाथ खींचते हुए उसे अपने पास ले आती है। वो कहती है, जब तक तुम मुझे नहीं बताओगे बात क्या है, मैं तुम्हें यहाँ से नहीं जाने दूंगी। एलेक्स बोलता है, बताकर भी कुछ नहीं होगा सुमीरे, उल्टा मेरी ही प्रॉब्लम्स और बढ़ेंगी और क्या पता अपनी मेंटेलिटी के चक्कर में मैं अपने सबसे खास दोस्त को भी खो दूं। सुमीरे कहती है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, तुम्हारे दिल में जो भी है तुम मुझे साफ साफ बता दो। एलेक्स कहता है, Sumire I love you, I love you so much, मैं तुम्हें अपने आप से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें किसी और के साथ नहीं देख सकता।
बस यही मेरी प्रॉब्लम है। एंड मेरी इस प्रॉब्लम का तुम्हारे पास क्या, खुद गॉड के पास भी कोई सॉल्यूशन नहीं है। एलेक्स के वर्ड सुनकर सुमिरे मेंटली काफ़ी ज़्यादा शॉक हो चुकी थी, क्योंकि वो समझ चुकी थी कि एलेक्स के हाथ पर इसी वजह से चोट लगी है। वो कहती है, एलेक्स I love you. हाँ हाँ जानता हूँ, you love me but as a friend, ये मैं तुमसे कई बार सुन चुका हूँ, पर प्लीज़ सुमिरे, अगर तुम मुझसे प्यार नहीं कर सकती तो कम से कम मेरे प्यार का मजाक मत बनाया करो। तुम्हारे ऐसा कहने पर मेरे दिल को बहुत पेन होता है। सुमिरे बोलती है, एलेक्स तुम अच्छी तरह जानते हो मैं मित्सुओ से बहुत प्यार करती हूँ, मैं सिर्फ उसके लिए जापान वापस आई हूँ। अब मेरी लाइफ में धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो रहा है। प्लीज़ मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ, मेरी लाइफ में हर्डल्स क्रिएट मत करो और इस तरह अपने आप को चोट पहुँचाने से मैं तुम्हारे नहीं हो जाऊँगी। प्यार दिल से किया जाता है, परेशानी से नहीं। Now close the topic, अब तुम रेस्ट करो, मैं फ्रेश होकर आती हूँ। इतना कहते हुए सुमिरे एलेक्स के रूम से चले जाती है। सुमिरे को जाता देख एलेक्स गुस्से से लाल हो रहा था। वो कहता है, तुम चाहे कुछ भी कर लो सुमिरे, एट the end मैं तुमको अपना बनाकर रहूंगा, ये मेरा तुमसे वादा है। और एलेक्स अपने रूम का गेट क्लोज कर लेता है। अब सीन शिफ्ट होता है और हम मित्सुओ को देखते हैं। वो अपनी स्टडीज कंप्लीट करते हुए अपना परमानेंट सेट पहनकर रोबोट को एक्टिवेट करके अपनी ड्यूटी के लिए निकल जाता है। आज Perman का मूड काफ़ी अच्छा था, इसलिए वो अपनी ड्यूटी पर बैठ देता है और आज उसके काम में कोई भी गलती नहीं होती। एंड फाइनली पूरे दिन मेहनत करने के बाद Perman की आज की ड्यूटी खत्म होती है और वो अपने घर के लिए निकल जाता है। Perman के घर पहुंचते ही उसकी लैंडलाइन पर एक कॉल आता है। वो जाकर कॉल पिक करता है। सामने से एक वॉइस आती है जिसे सुनकर हमारा Perman पूरी तरह सरप्राइज हो जाता है। वो कहता है, सुमिरे तुम? सुमिरे बोलती है, हाँ मैं। क्यों, मैं तुम्हें कॉल नहीं कर सकती क्या? Perman बोलता है, नहीं नहीं, तुम मुझे कॉल कर सकती हो, पर इतनी रात को आखिर बात क्या है? सुमिरे कहती है, वो एक्चुअली मित्सुओ, मेरा ना आइसक्रीम खाने का मूड कर रहा है, तो क्या तुम मेरे घर पर आइसक्रीम लेकर आ सकते हो? Perman कहता है, ये कैसी डिमांड है, तुम्हारे घर पर इतने वर्कर्स मौजूद हैं, तुम किसी को भी भेजकर आइसक्रीम मंगवा सकती हो, तो मुझे बुलाने का क्या मतलब बनता है? सुमिरे कहती है, हाँ मैं जानती हूँ, मेरे एक कहने पर मेरे लिए कोई भी कुछ भी लेकर आ सकता है, पर अगर तुम लेकर आओगे तो मुझे दिल से अच्छा लगेगा, because I love you Mitsuo. और यार वो कहते हैं ना, लौंडा हर कोई सख्त होता है, पर जैसे ही लौंडिया I love you बोल दे, यार वहां वो पिघल जाता है। ऐसे ही हमारा मित्सुओ भी पिघल जाता है, बिल्कुल आइस की तरह। वो कहता है, ओके ठीक है, तुम अपनी टेरिस पर मेरा वेट करो, मैं कुछ देर में वहां पर आता हूँ। एंड इतना कहते हुए मित्सुओ कॉल कट कर देता है एंड वो अपने घर से जाने लगता है। उसको जाता रहेगा उसका रोबोट कहता है, अब तुम कहाँ जा रहे हो? Perman कहता है, अपनी सेकंड ड्यूटी निभाने, मैं थोड़ी देर में आता हूँ।
एंड वो वहाँ से निकल जाता है। Perman within 20 minutes ice cream लेकर सुमिरे के टेरेस पर पहुंच जाता है। उसे देखकर सुमिरे कहती है, तुम्हारी सर्विस तो बहुत फास्ट है, अब से मेरा जो भी खाने का मन करेगा मैं तुम्हें ही लाने के लिए बोलूंगी। Perman कहता है, ओ हेलो, मैं तुम्हारा कोई डिलीवरी बॉय नहीं हूँ जो तुम्हारे हर बार बुलाने पर आ जाऊंगा। सुमिरे Perman के काफ़ी क्लोज जाते हुए बोलती है, अच्छा अगर मैं रिक्वेस्ट करूं तो भी नहीं? Perman बोलता है, अगर तुम रिक्वेस्ट करोगी तो मैं कुछ कह नहीं सकता। एंड Perman की ये बात सुनकर सुमिरे उससे और भी इंप्रेस हो जाती है। वो कहती है, अच्छा मेरी आइसक्रीम कहाँ है? और Perman सुमिरे को उसकी आइसक्रीम दे देता है। सुमिरे कहती है, तुम्हें कैसे पता मुझे डिलाइट फ्लेवर पसंद है? Perman बोलता है, पता नहीं, बस मुझे फील हुआ तुम्हें ये पसंद आएगा, इसलिए मैं तुम्हारे लिए ये लेकर आ गया। क्यों, मैंने कुछ गलत किया है क्या? सुमिरे बोलती है, तुमने तो मेरा दिल जीत लिया है। मित्सुओ, तुम ये मास्क क्यों नहीं हटा देते? Perman बोलता है, वो क्या है ना, मुझे इस मास्क में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील होता है, इसलिए मैं हर टफ टास्क में इस मास्क को लगाकर रखता हूँ, ये मेरी लाइफ लाइन की तरह है। सुमिरे बोलती है, तुम्हें तुम्हारा Perman सेट इतना प्यारा है। Perman कहता है, मुझे मेरा Perman सेट मेरी जान से भी प्यारा है। और वो दोनों इसी तरह बातें करते हुए अपनी आइसक्रीम को एंजॉय करने लगते हैं। आफ्टर 15 मिनट्स सुमिरे अपने हाथ ऊपर करते हुए बोलती है, आज तो मज़ा आ गया, लिटरली मैंने आज तक इतना एंजॉय कभी नहीं किया। Perman बोलता है, वाओ, मुझे लगा नहीं था तुम्हें आइसक्रीम खाकर इतना मज़ा आएगा। सुमिरे कहती है, स्टूपिड, मुझे इतना मज़ा आइसक्रीम की वजह से नहीं, तुम्हारे चलते आया है। आइसक्रीम तो मैं किसी के साथ भी खा सकती थी, लेकिन तुम्हारे साथ आइसक्रीम खाना तो बस एक बहाना है, मुझे तो बस तुम्हारे और ज़्यादा क्लोज आना है। और सुमिरे धीरे धीरे मित्सुओ के बहुत नज़दीक आ जाती है एंड वो दोनों ऑलमोस्ट किस करने ही वाले थे कि तभी मित्सुओ सुमिरे के माउथ पर हाथ रखते हुए बोलता है, सुमिरे तुम्हें नहीं लगता हम कुछ ज़्यादा ही फास्ट हो रहे हैं? सुमिरे बोलती है, व्हाट, तुम कहना क्या चाहते हो मित्सुओ? मेरे कहने का मतलब है हमें इस तरह एक दूसरे को किस करना या फिर इतना क्लोज नहीं होना चाहिए, because हम अभी परमानेंटली एक साथ नहीं हैं, हमने बस एक महीने का कॉन्ट्रैक्ट किया है और मैं नहीं चाहता बाद में हमारे बीच वर्क ना करने पर तुम्हें रिग्रेट हो, इसलिए प्लीज़। और इतना कहते हुए मित्सुओ थोड़ा सा पीछे हट जाता है। मित्सुओ ने यह कहकर लिटरली सुमिरे के मूड की मदर सिस्टर कर दी थी। सुमिरे मित्सुओ को पुश करते हुए बोलती है, जानते हो सिर्फ इसी वजह से तुम्हारे साथ कोई भी टाइम स्पेंड नहीं करना चाहता, क्योंकि तुम इस तरह की बेकार की बातें करके सबका मूड ऑफ कर देते हो। लेकिन अब अपना मुंह बंद रखो और मैं जो कर रही हूँ मुझे करने दो।
और सुमीरे मित्सुओ को पूरी तरह धकेलते हुए उसका मांस ऊपर उठाकर उसके साथ आज तक की सबसे आइकॉनिक किस करती है और Perman भी इस मोमेंट को बहुत एंजॉय करता है। अब उन दोनों को एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हुए बहुत देर हो चुकी थी। Perman कहता है, सुमीरे अब मुझे चलना चाहिए क्योंकि कल हमारा स्कूल भी है, बाय। और इतना कहते हुए Perman वहाँ से डायरेक्टली चले जाता है। सुमीरे बोलती है, ये बहुत अजीब है, सीधा बाय बोलकर चला गया, ना कोई हग ना ही कोई कॉम्प्लीमेंट। एंड सुमीरे एक बहुत प्यारी सी स्माइल लेकर अपने रूम की तरफ जाने लगती है। रास्ते में सुमीरे को एलेक्स मिल जाता है। वो कहता है, इतनी रात को तुम कहाँ से आ रही हो सुमीरे? सुमीरे बोलती है, मैं बस टेरिस पर गई थी। एलेक्स बोलता है, अमेजिंग, जो लड़की रात को अंधेरे में अपने रूम से बाहर जाने में भी डरा करती थी, आज वो अकेले टेरिस पर जा रही है। तुम्हारी लाइफ बहुत जल्दी चेंज हो रही है सुमीरे। एलेक्स के इस शार्प टोंट को आंसर करते हुए सुमीरे बोलती है, लाइफ का सेकंड नेम ही चेंज है और जो टाइम के साथ नहीं बदलता वो सबसे पीछे छूट जाता है, इसलिए तुम भी मेरे ऊपर से फोकस हटाकर अपने आप पर ध्यान दो, ये तुम्हारे और तुम्हारे करियर दोनों के लिए अच्छा होगा। और इतना कहते हुए सुमीरे अपने रूम में चले जाती है। सुमीरे ने आज तक कभी भी एलेक्स के साथ इस तरह बात नहीं की थी और एलेक्स को सुमीरे की इस बात का लिटरली बहुत बुरा लग जाता है। वो कहता है, तुम थोड़ी नहीं पूरी चेंज हो गई हो सुमीरे, मगर मैं इतनी जल्दी हार नहीं मानूंगा, अभी मेरा लास्ट स्टेप बाकी है। और एलेक्स भी अपने रूम में चले जाता है। अब नेक्स्ट डे हम देखते हैं सुमीरे टाइम पर रेडी होकर अपना ब्रेकफास्ट करके स्कूल के लिए निकल जाती है। सेम फ्रेम में मित्सुओ भी अपने घर को लीव करके स्कूल के लिए निकल जाता है। वो दोनों डिसाइडेड टाइम पर स्कूल के गेट पर मिलते हैं। मित्सुओ को देखकर सुमीरे बहुत एक्साइटेड हो जाती है। वो कहती है, तुम आ गए। मित्सुओ बोलता है, हाँ हाँ मैं आ गया, पर इसमें इतना खुश होने की बात क्या है। सुमीरे बोलती है, तुम नहीं समझोगे मैंने तुम्हें कितना मिस किया। मित्सुओ कहता है, क्या तुमने मुझे मिस किया? हम कल रात को ही तो मिले थे। हाँ, पर हमें मिले हुए पूरे 10 आवर्स हो चुके हैं, इसलिए I missed you so much. और सुमीरे इतना कहते हुए मित्सुओ का हाथ पकड़कर उसे अपने साथ स्कूल के अंदर ले जाती है। स्कूल में सुमीरे को देखकर अब कोई भी इतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं होता था, because हम जानते हैं अगर कोई चीज़ रेगुलर वे में देखने को मिले तो उसकी वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाती है। और सुमीरे भी इस बात से बहुत खुश है क्योंकि अब उसके और मित्सुओ के ऊपर कोई ज़्यादा ध्यान नहीं देता और वो दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी क्वालिटी टाइम स्पेंड कर पाते हैं। और इसी के साथ फर्स्ट पीरियड स्टार्ट होता है। टीचर अटेंडेंस लेते हुए अपना लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। वो बोलते हैं, आप सभी ने इस बार काफ़ी अच्छी तरह से एग्जाम्स दिए हैं रिजल्ट्स बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव हैं, आपको बहुत जल्दी ही आपके रिजल्ट्स दे दिए जाएंगे। और इतना कहते हुए टीचर क्लास से चले जाते हैं। सुमीरे मित्सु की तरफ देखते हुए बोलती है, वैसे तो मेरे एग्ज़ाम्स काफ़ी अच्छे गए हैं, फिर भी मैं थोड़ी सी डरी हुई हूँ, अगर मैं फेल हो गई तो ना जाने मेरे साथ क्या होगा। मित्सु बोलता है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस तुम्हें ये क्लास रिपीट करनी पड़ेगी because तुम पहले से ही काफ़ी लेट हो, तुम्हारे ग्रेड्स कम हैं एंड मैं नई क्लास में चले जाऊंगा, वहाँ पर नई दोस्त बनाऊंगा और तुमसे मेरा पीछा छूटेगा। सुमीरे कहती है, ऐसा कभी नहीं होने वाला, तुम्हें ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा ही सेट अब तुम्हारी परमानेंट बुकिंग हो चुकी है। और सुमीरे की ये बात सुनकर मित्सु भी मुस्कुराने लगता है। वो कहता है, I wish तुम जो कह रही हो तुम्हारी एक एक बात सच निकले। और इसी तरह क्लासेस कंटिन्यू होती रहती हैं और अब फाइनली रिसेस हो जाता है। लंच ब्रेक में मित्सु और सुमीरे सीक्रेटली बास्केटबॉल क्लब में पीछे की तरफ चले जाते हैं। वहाँ पर वो दोनों पूरी तरह अकेले थे। मित्सु धीरे धीरे सुमीरे के बहुत पास आने लगता है। ऐसा देखकर सुमीरे मित्सु से कहती है, अब क्या हुआ, कल तो बड़ा ज्ञान दे रहे थे, आज तुम्हारा मूड चेंज हो गया क्या? मित्सु कहता है, मैं तो तुम्हारे फ़ायदे की बात कर रहा था, पर जब तुम्हें ही अपना लॉस करवाना है तो मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और यार अब यहाँ पर बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि यार किसी स्कूल में ऐसा होता है तो यार हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। सो प्लीज़ मित्सु से जेलिस होना बंद करो एंड स्टोरी पर अपना फोकस बनाए रखो। अब आगे बढ़ते हैं। अगर तुम्हारी गर्लफ्रेंड इतनी खूबसूरत है कि तुम अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकते एंड तुम्हें ज़बरदस्ती कंट्रोल करना पड़े तो यार उस दर्द को मैं समझ सकता हूँ। मित्सु और सुमीरे एक दूसरे के बहुत ज़्यादा पास आ चुके थे कि तभी वहाँ पर तीन गर्ल्स आ जाती हैं। उन दोनों के लिए ये मोमेंट अल्टीमेट लेवल ऑकवर्ड हो चुका था क्योंकि उन गर्ल्स ने उन दोनों को ऑलमोस्ट साथ में देख ही लिया था, पर टाइम रहते मित्सुओ छुप गया, जिस वजह से उनका सीक्रेट सबके सामने आने से बच गया। उन गर्ल्स के वहां से जाने के बाद मित्सुओ बाहर आता है। वो कहता है, बाल बाल बचे। सुमीरे कहती है, सच में तुम्हारे स्कूल के बच्चे भी काफ़ी अजीब हैं, यहाँ पर आने पर मना होने के बावजूद भी आ रहे हैं। मित्सुओ बोलता है, हम भी तो यहाँ पर आए हुए हैं। सुमीरे कहती है, हमारी बात अलग है मित्सुओ। इन लड़कियों ने पूरा मूड ऑफ कर दिया, वेट मैं कुछ करती हूँ। और सुमीरे अपना फ़ोन बाहर निकालते हुए एक मैसेज करते हुए मित्सु से कहती है, आज तुम मेरे साथ बाहर चल रहे हो। मित्सु कहता है, वेट मैंने ऐसा कब कहा? सुमीरे बोलती है, तुम्हारे कहने की ज़रूरत नहीं है, मैंने बोल दिया सो बोल दिया, क्या तुम मुझे मना कर रहे हो? मित्सु बोलता है, नहीं नहीं, आज तो मैं ड्यूटी से भी फ्री हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे साथ ज़रूर आऊँगा। वैसे हम कहाँ जा रहे हैं?
सुमीरे बोलती है, ये तो एक सीक्रेट है, बस तुम टाइम रहते मेरे घर पर आ जाना, मैं तुम्हारा वेट करूंगी। और सुमीरे मित्सुओ के गाल पर किस करके वहां से चले जाती है। इसके बाद सुमीरे और मित्सुओ एक दूसरे से बात करके सबसे मजाक करते हुए अपने दिन का एंड कर देते हैं और फाइनली उनके स्कूल की छुट्टी हो जाती है। छुट्टी के टाइम पर सुमीरे मित्सुओ से कहती है, भूलना मत, हमें आज बाहर जाना है, मैं तुम्हारा वेट करूंगी। और वो अपनी कार में बैठकर सिक्योरिटी के साथ अपने घर के लिए निकल जाती है। मित्सुओ भी उछलते कूदते डांस करते अपने घर की तरफ निकल पड़ता है। अपने घर पहुंचकर सुमीरे किसी से बिना कुछ कहे डायरेक्टली वॉशरूम में फ्रेश होकर रूम में आज के विजिट के लिए तैयार होने लगती है। After some time Alex Sumire के रूम में एंटर करता है। वो कहता है, ओ सुमीरे, तैयार हो रही हो, कहीं जा रही हो क्या? सुमीरे बोलती है, हाँ जा रही हूँ। एलेक्स बोलता है, मैं भी घर पर काफ़ी बोर हो रहा हूँ, अच्छा हुआ तुमने बाहर जाने का प्लान बना लिया। सुमीरे कहती है, बाहर जा रही हूँ लेकिन सिर्फ मैं, तुम घर पर ही मेरा वेट करोगे। एलेक्स कहता है, ऐसा क्यों? सुमीरे बोलती है, ये कैसा सवाल है, मैं अपने फ्रेंड के साथ बाहर जा रही हूँ इसलिए। एलेक्स बोलता है, तो क्या तुम्हारा वो फ्रेंड तुम्हारे इस फ्रेंड से बढ़कर है कि तुम मुझे इस तरह इग्नोर करके जा रही हो? सुमीरे सच में तुम यहाँ पर आके काफ़ी बदल गई हो, अगर ऐसी बात है तो मुझे यहाँ पर नहीं रहना, मैं कल की फ़्लाइट से ही वापस चले जाऊँगा। और एलेक्स सुमीरे के रूम से जाने लगता है। सुमीरे कहती है, ऐसी बात नहीं है एलेक्स, तुम मेरी बातों का गलत मतलब निकाल रहे हो। ठीक है, अगर तुम आना चाहो तो आ सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड सुमीरे की बात सुनकर एलेक्स खुश होकर रेडी होने के लिए चले जाता है। अब मित्सु, सुमीरे एलेक्स रेडी होकर कार में बैठते हुए अपनी डेस्टिनेशन के लिए निकल जाते हैं। मित्सु को लगा था कि ये एक सोलो विजिट होने वाली है, पर यार सुमीरे तो साथ में एलेक्स को भी लेकर आ गई थी, इसलिए मित्सु का थोड़ा सा, सिर्फ थोड़ा सा मूड ऑफ हो गया था। लेकिन मित्सु इस बात को लेकर बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करता। वो तीनों आज घूमने के लिए मिरर पार्क जाने वाले हैं। अपने इंजॉयमेंट को प्रॉपरली बनाए रखने के लिए वो तीनों अपने मास्क को फेस पर लगाते हुए टिकट्स दिखाकर मिरर पार्क में एंटर करते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा मिरर पार्क के बारे में बता देता हूँ। इस जगह पर काफ़ी सारे बहुत अजीब तरह के मिरर्स होते हैं। इस जगह के बारे में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, यहाँ पर जो दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो दिखता नहीं। मिरर पार्क में एंटर करते ही सुमीर और मित्सुओ तो बहुत ज़्यादा इंजॉय करने लगते हैं, पर एलेक्स उन दोनों को इतना कुछ देखकर बहुत ज़्यादा नाराज़ होने लगता है और वो कहता है, अब ये खुशी बस कुछ देर की मेहमान है। अब मित्सुओ के माइंड में सुमीर को डराने का ख्याल आता है।
एंड वो प्लान करता है वो डराते ही सुमीरे को किस कर लेगा, इसलिए वो थोड़ी सी पोजीशन बनाते हुए एक लड़की के ऊपर जंप कर लेता है। उसे लगता है कि वो सुमीरे है। वो लड़की काफ़ी बुरी तरह डर जाती है और मित्सुओ अपने प्लान के हिसाब से उस लड़की को किस कर लेता है, पर वो लड़की सुमीरे नहीं थी। यहाँ पर ये लड़की है मिचिको, कि तभी सुमीरे भी मित्सुओ को मिचिको को किस करते हुए देख लेती है और वो वहीं पर। तो गाइस इसी के साथ एंड करते हैं हम आज के हमारे इस पार्ट को। I hope कि आप सभी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो यार जरूर से लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना, कमेंट करके जरूर से बताना आप सभी लोगों को वीडियो कैसा लगा है। नोटिफिकेशन बेल को जरूर से प्रेस कर देना ताकि आप सभी लोगों को चैनल के आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और यार चाहो तो अपने भाई को Instagram पर भी फॉलो कर लेना, आईडी का लिंक आप सभी लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। तो यार मैं मिलता हूँ आपको किसी और वीडियो में ऐसे ही शानदार कंटेंट के साथ। तब तक के लिए stay tune with channel my dear hearted. Sayonara.